नमस्कार दोस्तों, CG JOB EDUCATION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, ये जो बीएड डीएड कॉलेज है, आप में से बहुत सारे साथी हमसे पूछ रहे हैं कि सर बीएड डीएड कॉलेज की लिस्ट की जानकारी दीजिए। तो कई सारे आपके सवाल हैं, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं प्राइवेट और सरकारी कॉलेज की जो लिस्ट है उसकी, कि कितने सरकारी कॉलेज हैं और कितने प्राइवेट कॉलेज हैं। साथ ही साथ मैं बात करूंगा इसमें प्राइवेट और सरकारी जो कॉलेज हैं उनमें फीस कैसी कैसी होती है, कितनी कितनी जो फीस है वो लगती है। साथ ही मैं आपके कुछ कमेंट भी लेने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे कमेंट जो है बीएड और डीएलएड को लेकर हमसे पूछा गया है, तो इस पर भी मैं बात करूंगा। जो साथी नए हैं भाई, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। चलिए सबसे पहले मैं बात करूं प्राइवेट और सरकारी कॉलेज के लिस्ट की। बात कर रहा हूं मैं स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत जितने भी सरकारी और प्राइवेट कॉलेज हैं उनके फीस की, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करूं प्राइवेट कॉलेज और उनके फीस की। तो फीस को बताने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं साथियों कि ये जो फीस है कॉलेज के ग्रेड के हिसाब से रहती है। जी हाँ, ए ग्रेड के college, B grade, C grade, जैसे जैसे कॉलेज हैं उसके हिसाब से ये जो फीस है दो चार हजार प्लस माइनस होता है, ठीक है। देखिए रायपुर की मैं बात कर लूं तो नेताजी सुभाष कॉलेज रायपुर की फीस जो है बत्तीस हजार एक सौ चालीस है, ठीक है। पंडित हरिशंकर शुक्ला ये भी रायपुर में है, बत्तीस हजार एक सौ चालीस है, ठीक है भाई। और भिलाई की जो मनसा कॉलेज है उनका भी बत्तीस हजार एक सौ चालीस है। देखिए वैसे ही रावतपुरा सरकार ये जो इकतीस हजार एक सौ चालीस है। ये जो कॉलेज आपको स्क्रीन में अभी दिखाई दे रहा है ये बीपीएड की फीस है, ठीक है भाई। मैं बात करूं यहां पर बीएड की फीस, तो देख सकते हो बीएड कॉलेज जैसे, अ, शांतिबाई शिक्षा महाविद्यालय महासमुंद है, तीस हजार नौ सौ है। एचडी कॉलेज जांजगीर में, अ, पामगढ़ में है, अ, देखिए इसमें ये मेऊ नवागढ़ है, जिला जांजगीर चांपा, ठीक है। मेऊ नवागढ़ है, उनतीस हजार नौ सौ सत्तर रुपये फीस है भाई यहाँ पर। साथ ही साथ बहुत सारे कॉलेज, चलिए मैं इन कॉलेजों के नाम ले लूँ। शांतिबाई कॉलेज तीस हजार नौ सौ सत्तर, Kriti school of business management और शिक्षा महाविद्यालय भी है उनतीस हजार नौ सौ। ऐसे ही, अ, कमला नेहरू कॉलेज कोरबा इकतीस हजार नौ सौ सत्तर रुपये, ठीक है। अब मैं यहाँ बात करूं, देखिए सभी कॉलेज का मैं नाम नहीं ले सकता क्योंकि बहुत सारे कॉलेज हैं मित्रों, और सबका नाम लूं तो काफी लेट हो जाएगा, लेकिन टोटल नंबर ऑफ कॉलेज की मैं यहाँ पर बात करूं, देखिए <coughs> यहाँ पर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, देख पा रहे होंगे आप। ठीक है भाई, कुल 132 कॉलेज हैं प्रदेश में। ये पीवीटी है, प्राइवेट कॉलेज हैं भाई। 132 प्राइवेट कॉलेज हमारे छत्तीसगढ़ में संचालित हैं। और मैं इनके फीस की बात करूं तो आप मोटी मोटा बात करूं मैं यहां पर तो मान के चलिए 30 से पैंतीस हजार रुपए तक आपको फीस लगेगा। ठीक है भाई, एक साल का फीस बीएड कॉलेज में। ओके, बीएड कॉलेज में एक साल का फीस 30 से पैंतीस हजार रुपए प्रति वर्ष आपको लगेगा। ठीक है, और मैं यहां पर बात करूं साथियों गवर्नमेंट बीएड कॉलेज में तो लगभग यहां ज्यादा फीस नहीं लगता भाई, सात आठ हजार के आसपास एक साल का जो फीस है आपको पे करना होता है किसी भी गवर्नमेंट शिक्षा महाविद्यालय में यदि आप बीएड की पढ़ाई करना चाहते हैं तो एक साल की फीस है। ठीक है, प्राइवेट फीस तीस से पैंतीस हजार। और ये जो फीस मैं बता रहा हूं तीस से पैंतीस हजार आप रेगुलर कक्षा जा रहे हैं, रेगुलर आप क्लास अटेंड कर रहे हैं, रेगुलर आप कॉलेज जा रहे हैं, उनकी फीस है भाई। देखिए, मैं मनमाने तरीके से जो कॉलेज प्रबंधन चलाता होगा उनकी मैं बात नहीं करता, क्योंकि हमेशा बीएड और डीएड की जो पढ़ाई है वो रेगुलर होती है। ठीक है भाई, साथियों का सवाल है कि डीएड का फीस कितना है, डीएलएड, डीएलईडी। ठीक है भाई, तो मैं यहां बात करूं डीएलएड की फीस तो देखिए <coughs> यदि आप किसी प्राइवेट कॉलेज में कर रहे हैं बीस से पच्चीस हजार रुपए तक की आपको फीस किसी भी डीएड कॉलेज में लग सकती है। ठीक है, ये रेगुलर की फीस है। यदि आप गवर्नमेंट, तो देखिए जितने भी प्रदेश में जिला में आपका डाइट संचालित है ये गवर्नमेंट होता है भाई, डाइट संचालित हैं जो कि गवर्नमेंट है, या फिर आपके कई जिलों में बीटीआई भी संचालित है, बीटीआई नाम से, ये भी गवर्नमेंट है। ठीक है, तो ये दोनों गवर्नमेंट है, हर जिले में एक एक रहता है, जहां पर टोटल नंबर आप सीट की बात करें तो प्रत्येक जिले में 100 सीट जो है गवर्नमेंट के लिए है। ओके, तो आप घबराइए नहीं, यहाँ पर गवर्नमेंट में है तो मान के चलिए साथियों, आप आपका नाम जो है आराम से गवर्नमेंट आ जाएगा अगर अच्छा रैंक आपका होगा। ठीक है, फीस की मैं यहाँ पर बात करूं तो तीन हजार पांच सौ रुपए एक साल का फीस गवर्नमेंट डीएड में है। साढ़े तीन हजार रुपए एक साल का है, मतलब फर्स्ट ईयर में साढ़े तीन हजार और सेकेंड ईयर में ये जो फीस है सिर्फ तीन हजार लगता है। फर्स्ट ईयर में साढ़े तीन हजार और सेकेंड में तीन हजार, अर्थात पांच सौ रुपए कम। और फर्स्ट ईयर में पांच सौ रुपए आपको कासन मनी का लगता है, अर्थात कोई भी सामान जो है यदि आपका टूट फूट गया कॉलेज का तो उसी के वजह से आपको वहां पर देना होता है और ये दो साल बाद आपका वापस कर दिया जाता है। ठीक है भाई, तो तीन ही हजार आप मान के चलो, तो इस तरह फीस जो है लगता है। ओके, अब मैं यहाँ बात करूं आपके कमेंट को लेकर, आपके जो जो कमेंट हैं उन कमेंट को मैं लूं और उनके सवालों के जवाब दूं। तो आपके कमेंट क्या-क्या आए थे मैं बात करूं साथियों, तो देखिए आप में से कई सारे साथी रैंक को लेकर पूछ रहे थे कि सर मेरा, मैं एसटी कैटेगरी से हूं, मेरा बयालीस नंबर बन रहा है, क्या मेरा पचासी हजार रैंक है, क्या मेरा हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। देखिए पहले ही काउंसलिंग में सभी साथी डालिए भाई, मैं सबको बोल रहा हूं। कई साथी बोलते हैं मेरा कम नंबर है, पहले काउंसलिंग में नहीं डालूंगा, दूसरे काउंसलिंग में डालूंगा। ऐसा नहीं है भाई, पहले डालिए। यदि पहले काउंसलिंग में आपका नाम नहीं आता, दूसरे काउंसलिंग में आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। एक बार काउंसलिंग करवाओगे, जब तक नाम नहीं आता दोबारा काउंसलिंग की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। विशेष ध्यान रखिए भाई इस बात को, दूसरी काउंसलिंग भी आपको करवाने की जरूरत नहीं होगी। हाँ, कब आपको काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है, यदि आपका पहले काउंसलिंग में नाम आया था लेकिन आपने एडमिशन नहीं लिया तो फिर से आपको दूसरी काउंसलिंग करवानी पड़ेगी। लेकिन यदि आपका किसी भी कॉलेज में नाम नहीं आया है तो दोबारा काउंसलिंग की जरूरत नहीं पड़ती, आपका स्वतः ही नाम आ जाता है, ठीक है भाई। तो इस तरह से काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो होती है मित्रों। तो बिल्कुल आपके सवाल ऐसे ही हैं। और देखिए ये छोटे जो सवाल आपके आए हुए हैं ना, उस पर आपको चिंता भी नहीं करना है, केवल आप कॉलेज डालिए, ठीक है। काउंसलिंग में सम्मिलित होइए। बीएड वाले का अट्ठारह को है, डीएलएड वालों का सत्रह को है, और सभी काउंसलिंग दीजिए। सभी काउंसलिंग में फर्स्ट काउंसलिंग को ही अटेम्प्ट कीजिए, डालिए, मनपसंद कॉलेज का चयन कीजिए, क्योंकि काउंसलिंग शुरू में आप डालोगे पहले में नाम नहीं आता, दूसरे में भी आपका नाम दूसरी लिस्ट जब जारी होगी उसमें भी नाम आ सकता है मित्रों, ठीक है। <coughs> तो काउंसलिंग में शामिल होइए, ठीक है भाई। चलिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।